हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सीमा, आपका स्वागत है मेरे channel food connection with Seema पे। आज की रेसिपी आप लोग को पता ही होगा, आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे। कमिंग सून रेसिपी थी Egg curry. तो चलिए देखते हैं फटाफट से क्या है इंग्रेडिएंट्स, और उससे पहले मेरे channel ko like share and subscribe भी जरूर करिए।
चलिए फटाफट से देखते हैं Egg curry में क्या क्या लगेगा इंग्रेडिएंट्स। उससे पहले हम Egg को रख देते हैं बॉयल होने के लिए। अगर Egg curry के साथ आपको राइस खाना है तो आप ज़रूर से एक आलू हाफ करके डाल दीजिए। तो मैंने एक आलू को हाफ हाफ करके बॉयल कर लिया है अंडे के साथ, पानी में थोड़ा नमक भी डाला है। तो अब हम देखते हैं क्या क्या डालेंगे मसाले। मसाले में मैंने लिया है अदरक, मिर्ची, लहसुन और प्याज रफली चॉप किया है। उसके बाद लिया है फाइन चॉप किया हुआ प्याज, लहसुन, अदरक, धनिया और एक हरी मिर्च। एक से भी ज़्यादा डाल सकते हैं अगर आपको तीखा पसंद है। तो अब देखिए जो Egg मैंने बॉईल किया था, आलू को बॉईल किया था, उसे ठंडा करके छील लिया है। अंडे को अभी क्या करेंगे, ऐसे छोटा छोटा कट लगा लेंगे। इससे क्या होगा, जब हम अंडे को फ्राई करेंगे तो छींटा नहीं आएगा और Egg में कोई भी ब्लास्ट नहीं होगा, जिससे लोग ज़्यादातर जलते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो ऐसे कट छोटा छोटा ज़रूर लगा ले, घुमा घुमा के लगा लीजिए। उसके बाद क्या करेंगे, इन हरे मसालों को हम दरदरा पीस लेंगे। ये जो बड़े रफली चॉप अनियंस थे उन सबको हम एक जार में डाल करके रफली चॉप ग्राइंड कर लेंगे। जस्ट एक बार चलाया और बंद। तो देखिए हमारा पेस्ट हो गया है तैयार। ऐसे ही पीसिएगा, इससे gravy थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी होगी और अच्छा लगेगा। नेक्स्ट मैंने मसालों में लिया है एक लाल मिर्ची, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच धनिया और posta Dana हाफ चम्मच। इससे gravy थोड़ी गाढ़ी बनेगी। तो नेक्स्ट हमने लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में तेल डाल करके गरम करके Egg को डाल दिया है। तो Egg को ऐसे चलाते हुए इसी तरह फ्राई कर लेंगे, जितना गोल्डन आपको पसंद है। तो मुझे इतना पसंद है इसलिए मैंने इस तरीके से इतना ही गोल्डन किया है, जैसा आपको दिख रहा होगा। Egg निकालने के बाद इसी तेल में आलू को भी डाल के अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे। आलू जितना अच्छा फ्राई करेंगे gravy में जाकर वो उतना ही टेस्टी लगेगा। आलू फ्राई करते हुए हम जब आलू थोड़ी सी और गोल्डन होने लग जाए तो उसमें तेल में हम थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे। हल्दी की वजह से आलू को अच्छा कलर मिल जाएगा और वो और भी अच्छा गोल्डन दिखेगा और gravy में भी वो वाइट वाइट नहीं दिखेगा, अच्छा लगेगा। अब जब आलू फ्राई हो जाए तो उसे निकाल लीजिए और कढ़ाई में जो लेफ़्ट ऑयल बचे हुए हैं उसमें थोड़ा और ऑयल ऐड करेंगे, अगर कम है तो, अगर एक्स्ट्रा है तो निकाल देंगे। तो ये मसाले हैं, इसमें है एक चम्मच Chicken masala, हाफ़ चम्मच Garam masala, थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर तीखे के लिए, हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर है और हाफ़ चम्मच देगी लाल मिर्च है।
कलर के लिए। और उसके बाद प्याज दरबरा जो अदरक मिर्ची पीसा था वो है। नेक्स्ट इस जार में मैंने पीसा था posta Dana, एक लाल मिर्ची, धनिया और जीरा। स्टार्टिंग में मैंने दिखाया था, वही है पेस्ट। और अब क्या करेंगे, कढ़ाई में तेल लाल कर लिया है, उसमें मैंने छौंक लगा दिया है तेज पत्ते का और एक खड़ी लाल मिर्ची का। तो छौंक लगाने के बाद फटाफट से हम चलाएंगे, चलाने के बाद फटाफट से प्याज डाल देंगे। प्याज डाल करके अब हम चलाएंगे। चलाने के बाद जो हमने चॉप किया हुआ लहसुन और अदरक रखा है वो भी इसी टाइम में डाल देंगे, जो प्याज के साथ ही भुन जाएगा अच्छे से। तो थोड़ा लहसुन इस टाइम में भी मैंने डाला है, तो आप भी ज़रूर डालिएगा लहसुन और अदरक, बहुत अच्छा लगता है। इन सभी को भून करके जब ये थोड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे, हम लोग उतना भूनेंगे। इतना भूनने के बाद जो प्याज का पेस्ट बनाया है वो डाल करके उसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। मसालों को जितना अच्छा भुनेंगे gravy उतनी ही टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखिएगा, मसाला जितना अच्छा भुनेंगे वो बहुत ज़रूरी है मसालों को अच्छे से भूनना। फिर जो मैंने posta Dana धनिया जीरा का पेस्ट बनाया था उसको भी डाल दिया है। अभी इसको भी डाल करके मसालों को भूनने में पंद्रह मिनट जितना टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो मीडियम फ्लेम में ढक करके काफ़ी देर तक हम भून लेंगे। ये जो प्लेट में मैंने मसाले आपको दिखाया था, जिसमें मैंने Garam masala, Chicken masala, हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर, देगी लाल मिर्च पाउडर रखा था, सब डाल दिया है। डालने के बाद चला लेंगे। फिर चॉप किया हुआ टमाटर भी डाल देंगे। टमा-, टमाटर डालने के बाद हमेशा मैंने बताया है, जैसे ही टमाटर डालो उसके बाद नमक ज़रूर डालो। तो नमक डाल करके अच्छे से सबको मिला देंगे और ढक करके मसालों को पकने देंगे। मसालों को मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे। अगर थोड़ा लगे कि पानी की ज़रूरत है तो आप पानी ऐड कर दीजिए। तो मुझे लग रहा था मसाले थोड़े सूखे हो गए हैं क्योंकि पाउडर डाला था, तो थोड़ा पानी डाल करके हाफ कप जितना ढक करके मसाले पकने दिया है। बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे। तो देखिए मसाला पक रहा है और ऑयल निकलने लग गया है मसालों से। इसी तरह हम लोग मसाले को अच्छे से पका लेंगे। तो मसाला अब हमारा पंद्रह मिनट लगभग हो गया है, तो पक चुका है। इसमें हम अब ऐड करेंगे धनिया। धनिया अभी डालेंगे तो बाद में भी वो हरा हरा ही लगता है। तो जब ऑयल मसाला भूनने के बाद उसमें से तेल निकलने लग जाए तो हाफ धनिया अभी डाल दीजिए और हाफ लास्ट में डालिएगा। तो धनिया डालने के बाद मैं ऐड करूँगी आलू।
इसको मसाले के साथ थोड़ा देर अच्छे से पका लेंगे। इससे क्या होगा, आलू में भी gravy का अच्छे से टेस्ट आ जाएगा, मसालों का टेस्ट आ जाएगा। थोड़ा पानी डाल करके पकाएंगे। फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे जब भी मैं पानी डालती हूँ हमेशा गर्म पानी ही डालती हूँ, क्योंकि हमारी मसाला भुन रहा है तो वो गर्म है, तो उसमें हमेशा आप गर्म पानी डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो अब मुझे डालना है Egg, तो Egg को इस तरीके से हाफ कट कर लिया है और Egg है gravy में जाने के लिए तैयार। तो अब चलिए हम देखते हैं हमारा मसाला कितना भुन गया है। तो मसाला और आलू जब एक साथ अच्छे से भुन जाए तो उसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च। अगर आपको पसंद है तो आप एक से ज़्यादा डालिए, अगर नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। हरी मिर्च डालने के बाद मैंने डाल दिया है अंडों को, और अंडों को डाल करके अच्छे से मिक्स कर लिया मसाले के साथ। मसाले के साथ मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे गर्म पानी, जितनी आपको gravy बनानी हो। मैं थोड़ी gravy वाली बनाऊंगी इसलिए मैंने एक गिलास जितना पानी डाला है। उतना डालने के बाद फिर मैं इसे अच्छे से पका लूँगी और जितना थिक gravy रखनी है उतना ही आप स्वाद अनुसार नमक डालिएगा, क्योंकि अभी पानी ज़्यादा है, नमक ज़्यादा डालेंगे तो नमक ज़्यादा हो जाएगा, तो नमक स्टार्टिंग में कम ही डालिए। दस मिनट पकाने के बाद gravy है हमारी तैयार। तो Egg curry है बिल्कुल रेडी खाने के लिए। अगर आपको राइस पसंद है तो आलू भी मैंने डाला है, जैसा आपको मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था। तो राइस और रोटी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। जब एकदम रेडी हो जाए फिर हम लास्ट में धनिया ऐड कर देंगे। तो Egg curry है रेडी, खाइए और बताइए कैसा बना है। और मेरे channel ko like share and subscribe भी ज़रूर करें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट रेसिपी में।